श्रव्य एवं दृश्य माध्यमों, ऑडियो वीडियो से संबंधित प्रमुख शब्दावली। टेलीविज़न। टेलीविज़न मूलतः अंग्रेज़ी भाषा का शब्द है, जो दो शब्दों, टेले तथा विजन से मिलकर बना है। टेले ग्रीक भाषा का शब्द है, जिसका अर्थ होता है दूरी पर। विजन लैटिन भाषा का शब्द है, जिसका अर्थ है देखना। इस प्रकार टेलीविज़न का अर्थ हुआ दूर से देखना, दूर स्थित किसी वस्तु या घटना के साक्षात दर्शन करने वाला उपकरण। टेलीविज़न को हिंदी में दूरदर्शन लिखना ही उचित है, दूरदर्शन नहीं। दूर डैश दर्शन, टेलीविज़न, ये शब्द दूरदर्शन से भिन्न है। दूरदर्शन बिना हाइफन लगाए से अभिप्राय भारतीय जनमानस उपक्रम से है, जबकि दूर हाइफन दर्शन से अभिप्राय विश्वव्यापी टेलीविज़न के पर्याय रूप में है। टेलीविज़न की इडियट बॉक्स भी कहा जाता है। प्रतिवर्ष 21 नवंबर की विश्व टेलीविज़न दिवस के रूप में मनाया जाता है। केबल टेलीविज़न। केबल टेलीविज़न एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके माध्यम से टेलीविज़न संकेतों को घर में लगे टीवी सेट तक छत पर लगे एंटीना की जगह एक केबल तार द्वारा पहुँचाया जाता है। इसे कम्युनिटी टीवी के नाम से भी जाना जाता है। केबल टीवी में चित्र बहुत ही साफ़ दिखाई देते हैं। स्टार टीवी, सीएनएन एवं स्काई टीवी आदि विश्व के प्रमुख केबल टीवी हैं। ग्लोबल विलेज की छवि विकसित करने में इन चैनलों की अहम भूमिका है। सन 1990 के खाड़ी युद्ध गल्फ वॉर प्रथम ने केबल टेलीविज़न में एक नए युग का सूत्रपात किया था। विश्व में पहली बार सीएनएन चैनल ने इस युद्ध का सीधा प्रसारण किया। ये प्रसारण पूरी दुनिया में चर्चित रहा। सन उन्नीस सौ बानवे में पहला भारतीय निजी प्राइवेट चैनल जी टीवी शुरू किया गया। सैटेलाइट यानी उपग्रह टीवी। वर्तमान के एक ध्रुवीय विश्व में अब पुराने जमाने का शीत युद्ध, कोल्ड वॉर सूचना युद्ध, इंफॉर्मेशन वॉर में रूपांतरित हो चुका है। सैटेलाइट या उपग्रह टीवी ने राष्ट्रों की भौगोलिक सीमाओं एवं राष्ट्रीय राज्य, नेशनल स्टेट की अवधारणाओं को एक सिरे से नकार कर खारिज कर दिया है। कहा जा सकता है कि यदि टेलीविज़न आधुनिकता का प्रतीक था तो सैटेलाइट टीवी उत्तर आधुनिकता का प्रतीक है। सैटेलाइट टीवी की व्यवस्थित शुरुआत लगभग सन 1980 के दशक के प्रारंभ हो चुकी थी। अमेरिका के मीडिया के महाबली टेड टर्नर टेड टर्नर ने सन 1980 के आसपास ही सीएनएन चैनल की स्थापना की थी। इसी की देखा देखी मीडिया मुगल रूपर्ट मर्डोक ने भी सन 1990 में अपने 24 घंटे न्यूज़ का सैटेलाइट टीवी शुरू किया। वर्तमान में पूरी दुनिया में सीएनएन, बीबीसी एवं स्काई न्यूज़ ही छाए हुए हैं, परंतु इनमें भी मात्र सीएनएन ही सबसे आगे है।
वर्तमान में इन पश्चिमी समर्थक सैटेलाइट चैनलों के विरोध में एवं उनके झूठ व फरेब का पर्दाफाश करते हुए अल जजीरा के टीवी प्रसारण विकासशील देशों, तृतीय विश्व व थर्ड वर्ल्ड, खास तौर से एशियाई देशों में लोकप्रिय हो रहा है। दूरदर्शन। दूरदर्शन भारत का सरकारी चैनल है। दूरदर्शन का भारत में पहला प्रसारण 15 सितंबर उन्नीस सौ उनसठ को प्रायोगिक रूप से आकाशवाणी भवन, नई दिल्ली में स्थित एक स्टूडियो से शुरू किया गया। 1 अप्रैल 1976 से दूरदर्शन आकाशवाणी से पृथक होकर स्वतंत्र रूप से अस्तित्व में आया। सन उन्नीस सौ बयासी में रंगीन टेलीविज़न से प्रसारण की शुरुआत नई दिल्ली में एशियाई खेलों के दौरान हुई। दूरदर्शन से जुलाई उन्नीस सौ चौरासी में भारत का पहला प्रायोजित धारावाहिक हम लोग प्रसारित हुआ था। नब्बे के दशक के प्रारंभ तक भारत में दूरदर्शन ही एकमात्र दृश्य श्रव्य माध्यम था, परंतु धीरे धीरे सैटेलाइट का केबल टीवी चैनलों का प्रवेश हुआ। इन चैनलों ने दूरदर्शन को चुनौती दी। 23 नवंबर उन्नीस सौ सत्तानवे से दूरदर्शन और आकाशवाणी को प्रसार भारती बोर्ड के अंतर्गत कर लिया गया। आज दूरदर्शन विश्व के सबसे बड़े टेलीविज़न नेटवर्क प्रसारण तंत्र में से एक है। वर्तमान में दूरदर्शन के राष्ट्रीय नेटवर्क में चौसठ दूरदर्शन केंद्र व निर्माण केंद्र तथा लगभग 30 चैनल व डीटीएच डायरेक्ट टू होम सेवा शामिल है। हाल ही में दूरदर्शन ने डिजिटल स्थलचर संचारी डिजिटल टेरेस्ट्रियल ट्रांसमीटर्स शुरू की है। TRP television rating point. Television rating point का संबंध विज्ञापनों से होता है। जिस टीवी चैनल की टीआरपी जितनी अधिक होती है, उसे उतना ही अधिक विज्ञापन मिलने की संभावना होती है। मार्केटिंग व रेटिंग एजेंसियाँ ही टीआरपी के आंकड़े जुटाती हैं और विभिन्न चैनलों एवं टीवी इंडस्ट्री से जुड़े दूसरे पक्षों को ऊँची कीमतों पर बेचती हैं। मार्केट रिसर्च एजेंसियाँ हर सप्ताह गुरुवार की रात या शुक्रवार को टीवी चैनलों के संबंध में आंकड़े जारी करती हैं। उल्लेखनीय है कि जहाँ कुछ समय पहले तक कहा जाता था कि कंटेंट इज़ द किंग, माने विषय वस्तु की राजा या किंग होती हैं, फिर बाद में कहा जाने लगा कि डिस्ट्रीब्यूशन इज़ द किंग, माने चैनल की वितरण व्यवस्था ही उसे आगे ले जाती है। वही वर्तमान में माना जाता है कि टीआरपी इज़ द किंग, माने जिस चैनल की टीआरपी जितनी ज़्यादा होगी वही राजा है। TAM, television audience measurement. TAM का पूरा नाम टेलीविज़न ऑडियंस मेजरमेंट है। ये एजेंसी भारत में टीवी चैनलों से संबंधित आंकड़े देने वाली प्रमुख एजेंसी है। टैम इंडिया जो आंकड़े देती है उसे सत्य मानकर टीवी इंडस्ट्री अपनी विज्ञापन एवं संपादकीय नीतियाँ तैयार करती हैं।
टाइम इंडिया जिन मशीनों के सहारे सैंपल एकत्र करती हैं, उन्हें पीपल्स मीटर कहा जाता है। टाइम सप्ताह में एक बार गुरुवार की रात शुक्रवार को अपने आंकड़े जारी करती है। पृष्ठ 160 स्टिंग ऑपरेशन। जब गुप्त या खुफिया कैमरों की सहायता से किसी गोपनीय घटना आदि को पर्दे पर लाया जाता है तो टीवी चैनल इसे स्टिंग ऑपरेशन का नाम देते हैं। ये एक ऐसी प्रक्रिया है जिसे अपराध करने वाले व्यक्ति को धर दबोचने के लिए एक सुनियोजित ढंग से अंजाम दिया जाता है। दूसरे शब्दों में गुप्त कैमरे, टेप रिकॉर्डर, माइक्रोचिप आदि की मदद से सत्य की हस्तगत कर और उसे टीवी के पर्दे पर दिखाकर करोड़ों लोगों की आँखों में परोस देना ही स्टिंग ऑपरेशन कहलाता है। ब्रेकिंग न्यूज़। समाचार प्रसारण काल में घटित घटना व समाचार को ब्रेकिंग न्यूज़ कहा जाता है, जो विशेष रूप से समाचार प्रसार के दौरान निरंतर सूचना के रूप में प्रसारित किया जाता है। ब्रेकिंग न्यूज़ में इस बात का भी विशेष महत्व रहता है कि किस समाचार चैनल ने उसे सबसे पहले ब्रेक किया और बाद में उस घटना या समाचार को कैसे फॉलो अप किया। लाइव या सीधा प्रसारण, लाइव टेलीकास्ट। समाचारों में लगातार ताजगी लाने का एक बड़ा नज़रिया लाइव है। किसी घटना के लिए दृश्यों को बार बार लाइव दिखाकर बुलेटिन में ताजगी लाई जाती है। टेलीविज़न न्यूज़ के वर्तमान दौर में लाइव की बहुत अहमियत है, इसलिए तेज़ी व ताजगी बरकरार रखने हेतु चैनल ज़्यादा से ज़्यादा लाइव पर ही निर्भर करते हैं। लाइव का संबंध खबरों को तेज़ी से दर्शकों तक पहुँचाने से होता है। OB van, outside broadcast van. Television पर सीधे प्रसारण लाइव टेलीकास्ट के लिए ओबी वैन का प्रयोग किया जाता है। ओबी वैन प्रसारण प्रक्रिया में घटनास्थल एवं टेलीविज़न केंद्र के बीच एक कड़ी का काम करती है। इसके ऊपर एक डिश लगा होता है, जिसका संपर्क टेलीविज़न केंद्र के नियंत्रण कक्ष से होता है। ओबी वैन एक तरह से चलता फिरता मिनी स्टूडियो होता है। आउटसाइड ब्रॉडकास्ट को रिमोट टेलीकास्ट भी कहा जाता है। ओबी वैन को दो भागों में बांटा जा सकता है। पहले भाग को प्रोडक्शन पैनल कहते हैं तथा इसके दूसरे भाग को कंट्रोल सेक्शन कहते हैं। एंकर टेलीविज़न के समाचारों एवं कार्यक्रमों को प्रस्तुत करने वाला एंकर कहलाता है। टेलीविज़न एंकर न्यूज़ बुलेटिन की जान होता है। एंकर ही दर्शकों को कार्यक्रम से बांधते हुए कार्यक्रम का संचालन करता है। जब टीवी पर दूरदर्शन का एकाधिकार था, उस समय समाचार बुलेटिन में एंकर नाम की कोई चीज़ नहीं हुआ करती थी। उस दौरान समाचार वाचक यानी न्यूज़ रीडर होते थे, जो लिखे समाचारों को स्क्रीन पर पढ़ते थे। तेज समाचार चैनलों ने इस आधुनिक युग में समाचार वाचकों का स्थान एंकरों ने ले लिया है।
रिपोर्टर रिपोर्टर समाचार जगत का एक महत्वपूर्ण व्यक्ति होता है। उसका प्रमुख कार्य समाचार संकलन, न्यूज़ गैदरिंग करना तथा उन्हें किसी समाचार समूह के लिए लिखना होता है। रिपोर्ट्स की कई श्रेणियाँ होती हैं। मुख्य रिपोर्टर, विशेष रिपोर्टर, विदेश रिपोर्टर, कार्यालय रिपोर्टर आदि। रिपोर्टिंग शब्द अंग्रेज़ी के रिपोर्ट से बना है। रिपोर्टिंग का शाब्दिक अर्थ है संवाद लिखाना या भेजना, सूचना देना, विवरण देना आदि। रिपोर्टिंग का कार्य रिपोर्टर ही करता है, जो समाचारों को एकत्रित कर उन्हें महत्व के आधार पर समाचार पत्र को प्रेषित करता है। समाचार को सूंघना, नोज़ फॉर द न्यूज़. समाचार लेखन का प्रथम गुण समाचार की गंध, नोज़ फॉर द न्यूज़ प्राप्त करने की शक्ति को माना जाता है। समाचार सूंघने की क्षमता से तात्पर्य है कि संवाददाता द्वारा प्राप्त सूचना की प्रकृति को देखकर ही समझ जाना कि कोई सूचना समाचार बन सकती है या नहीं। यदि बन सकती है तो इसमें न्यूज़ वैल्यू कितनी है। किसी घटना को समाचार कहा जा सकता है, इसकी पहचान संवाददाता में होनी चाहिए। ऑडियंस या श्रोता। दर्शक या श्रोता का अर्थ होता है टीवी या रेडियो के कार्यक्रमों को देखने सुनने वाला व्यक्ति। ऑडियंस शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के ऑडिट सेवा से हुई, जिसका अर्थ प्राप्त करता होता है। प्राइम टाइम। प्राइम टाइम से तात्पर्य उस समय से है जब दर्शक सबसे ज़्यादा टीवी देखते हैं। मोटे तौर पर सुबह आठ बजे से दस बजे और शाम को सात बजे से ग्यारह बजे तक के समय को ही प्राइम टाइम कहा जाता है। सॉफ्ट कॉपी, किसी प्रोग्राम या फ़ाइल को जब किसी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया यानी फ्लॉपी या सीडी पर कॉपी कर लेते हैं तो उस प्रोग्राम या फ़ाइल को सॉफ्ट कॉपी कहते हैं। प्रिंटर द्वारा प्रिंट की गई फ़ाइल को हार्ड कॉपी कहते हैं। Media is the message. प्रसिद्ध मीडिया विशेषज्ञ मार्शल मैकलुहान का वाक्य है कि माध्यम यानी मीडिया ही संदेश है। मीडिया इज़ द मैसेज एक विश्वविख्यात मुहावरा बन चुका है। इसका वर्णन मैकलुहान ने अपनी पुस्तक अंडरस्टैंडिंग मीडिया में सर्वप्रथम किया था। इसे केवल टेलीविज़न के संदर्भ में ही नहीं, बल्कि आज के इलेक्ट्रॉनिक दौर की सभी कलाओं की संप्रेषण प्रक्रिया को एकीकृत रूप से एक समग्र सिद्धांत के रूप में प्रसारित किया जाता है। मैकलुहान ने जनसंचार माध्यमों को दो भागों में बांटा है, एक गर्म माध्यम, हॉट मीडियम, दूसरा ठंडा माध्यम, कोल्ड मीडियम। गर्म माध्यम वो है जो सूचनाओं को श्रोता तक एक इंद्रियों से प्रदान करते हैं। ठंडा माध्यम वो है जो श्रोता एक से अधिक इंद्रियों के माध्यम से सूचना ग्रहण करते हैं। मैकलुहान के अनुसार टीवी, दूरभाष, पुस्तक, पिछले देश आदि ठंडे माध्यम हैं, जबकि रेडियो, फ़िल्म, फोटोग्राफ, विकसित देश, मुद्रित माध्यम आदि गर्म माध्यम हैं।
मीडिया ट्रायल यानी मीडिया ट्रेल। वर्तमान में टीवी चैनलों में आपसी होड़ की वजह से टीवी पत्रकारिता में खुद ही सुनवाई करने तथा फैसला सुनाने की प्रवृत्ति एकदम से बढ़ रही है। किसी तरह की कोई घटना हुई नहीं कि पत्रकार कसूरवार को ढूँढने का काम शुरू कर देते हैं। हाल ही में ऐसे मामले सामने आए हैं, जिनमें समाचार चैनलों ने स्वयं ही न्यायाधीश बनकर गलत फैसले सुनाए हैं। बाद में अदालतों द्वारा उन्हें मीडिया ट्रायल के लिए फटकार भी लगाई गई है। नव इलेक्ट्रॉनिक माध्यमों से संबंधित प्रमुख शब्दावली। न्यू मीडिया। न्यू मीडिया तकनीक आधुनिक सूचना प्रौद्योगिकी आईटी को प्रतिध्वनित करती है, जिसमें उपग्रहीय संचार, सैटेलाइट कम्युनिकेशन की आधुनिक सुविधाओं एवं कंप्यूटर नेटवर्किंग आधारित संचार प्रणालियों को शामिल किया जाता है। इसके अंतर्गत डिजिटल टीवी, सेल्युलर, मोबाइल एवं ईमेल आदि को सम्मिलित किया जाता है। पृष्ठ एक सौ इकसठ। वर्तमान में खबरों को पाने का सबसे बड़ा माध्यम सोशल मीडिया बनता जा रहा है। दर्शक व लोग समाचारों के लिए टीवी के बजाय सोशल नेटवर्किंग साइट्स की ओर रुख कर रहे हैं। Cyber space journalism. Cyber space journalism पत्रकारिता का एक नया रूप है, जिसे ई पत्रकारिता या जर्नलिज्म भी कहते हैं। ये ऑनलाइन की जाती है। इसके कई पक्ष हैं, जिनमें सूचना प्रौद्योगिकी आईटी के प्रमुख साधन इंटरनेट, डब्ल्यूडब्ल्यूडब्ल्यू, ईमेल तथा इंटरनेट का प्रयोग होता है। वर्तमान में कई पत्र पत्रिकाएँ इंटरनेट पर उपलब्ध हैं। कंप्यूटर का बटन दबाते ही इंटरनेट पर 24 घंटे समाचार उपलब्ध हैं। ये सूचना का सुपर हाईवे है। साइबर स्पेस को सूचना हाईवे, इंफॉर्मेशन हाईवे भी कहा जाता है। मल्टीमीडिया। मल्टीमीडिया अर्थात बहुमाध्यम एक आधुनिक नव इलेक्ट्रॉनिक माध्यम है। मल्टीमीडिया मूलतः कंप्यूटर तकनीक का ही एक रूप है। आधुनिक सूचना प्रौद्योगिकी आईटी के क्षेत्र में मल्टीमीडिया एक ऐसा बहुचर्चित शब्द बन चुका है, जिसने सारी दुनिया को अपने साथ जोड़ लिया है। मल्टीमीडिया में सम्मिलित प्रमुख माध्यम हैं पाठशाला व टेक्स्ट, श्रव्य व ऑडियो, दृश्य व वीडियो, ग्राफिक्स, सजीव आरेखी, चित्रण, एनिमेशन। नई पत्रकारिता विशेष रूप से टेलीविज़न पत्रकारिता तथा टेलीविज़न के अन्य शिक्षा एवं मनोरंजन परक कार्यक्रमों में मल्टीमीडिया का व्यापक स्तर पर उपयोग होता है। फ़िल्मों तथा न्यूज़ चैनलों में इसके नए प्रयोग देखने को मिलते हैं। कार्टून फ़िल्में तथा कंप्यूटर गेम तो पूरी तरह से मल्टीमीडिया पर ही आधारित है। इंटरनेट। इंटरनेट न तो प्रोग्राम है, न ही सॉफ्टवेयर। ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म या स्थल है जहाँ से लोग विभिन्न प्रकार की सूचनाएँ मुफ़्त या कम खर्च में प्राप्त करते हैं। इंटरनेट एक ऐसा विश्वव्यापी वर्ल्ड वाइड कंप्यूटर नेटवर्क है जो दुनिया भर में फैला हुआ है। इंटरनेट नेटवर्कों का नेटवर्क नेटवर्क ऑफ़ नेटवर्क्स है। इंटरनेट की शुरुआत अमेरिका में advance research project agency ARPA से सन उन्नीस सौ उनहत्तर में ARPA ए नेट के रूप में हुई। सन 2017 तक इंटरनेट उपयोगकर्ताओं की संख्या विश्व में लगभग ढाई अरब से अधिक थी। वेबसाइट किसी भी व्यक्ति, संस्था, कंपनी, विषय के मुद्दे बारे, के बारे में संबंधित वेब पेज या पृष्ठ का संग्रह ही वेबसाइट कहलाती है। वेबसाइट कंप्यूटर का एक अध्याय है। यदि इंटरनेट एक किताब है तो वेबसाइट उसके अध्याय हैं। वेबसाइट को WWW भी कहा जाता है अथवा WWW जिसे W3 world wide web भी कहते हैं। वर्ल्ड वाइड वेब का प्रतिपादन एवं प्रथम WWW website का निर्माण सर्वप्रथम टिम बर्नर्स ली द्वारा सन 1990 में किया गया है। ईमेल। ईमेल इंटरनेट के द्वारा संचालित इलेक्ट्रॉनिक मेल सेवा है। ईमेल सुविधा इंटरनेट द्वारा प्राप्त होने वाली सुविधाओं में सर्वाधिक लोकप्रिय है। ये कागज़ रहित सुविधा होती है। इसमें क्षण भर में विश्व में किसी के भी पास पत्र भेज सकते हैं। ये अन्य संचार माध्यमों की अपेक्षा काफ़ी सस्ता है। ईमेल का विकास रे टॉमिल्सन, टॉमलिंसन द्वारा सन 1972 में किया गया था। वर्तमान में गूगल इंटरनेट सर्च इंजन के रूप में सर्वाधिक लोकप्रिय है। गूगल इंक अमेरिका की एक बहुराष्ट्रीय कंपनी है। ये कंपनी ऑनलाइन उत्पादक सॉफ्टवेयर जैसे जीमेल, वर्ष 2004 से ईमेल सेवा और सोशल नेटवर्किंग सेवा जैसे ऑर्कुट, यूट्यूब एवं गूगल प्लस आदि प्रदान करती है। चैट कंप्यूटर के माध्यम से की जाने वाली बातचीत को चैट कहा जाता है। इसमें दूर बैठे व्यक्ति एक ही चैट सर्वर पर लॉग ऑन करके कुंजी पटल के ज़रिए एक दूसरे से चर्चा कर सकते हैं। वर्तमान में इंटरनेट पर सैकड़ों लोकप्रिय चैट सर्वर उपलब्ध हैं, जिनमें याहू और एमएसएन विश्व स्तर पर काफ़ी लोकप्रिय हैं। वैसे तो चैटिंग लिखित होती है, परंतु वर्तमान में वॉइस चैटिंग काफ़ी लोकप्रिय है। ब्लॉग ब्लॉग को हिंदी में चिट्ठा कहा जाता है। चिट्ठा या ब्लॉग बहुवचन, चिट्ठे या ब्लॉग्स एक प्रकार का व्यक्तिगत जाल पृष्ठ होते हैं, जिन्हें डायरी की तरह लिखा जाता है। ब्लॉग एक ऑनलाइन समाचार पत्र ही है। इसमें लेखक व ब्लॉगर सामग्री को सीधे वेब पर लिख सकते हैं। ब्लॉग सूचना के साधन नहीं होते, अपितु किसी व्यक्ति द्वारा पाई गई अथवा रोचक समझी गई सूचना पर विचार विमर्श है। ब्लॉग विचार विमर्श के मंच मात्र होते हैं। इन्हें समाचारों का दूत नहीं माना जाना चाहिए। उल्लेखनीय है कि अंग्रेज़ी शब्द ब्लॉग वेब लॉग शब्द का सूक्ष्म रूप है। बाद में इसका।